आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप Saudi में रहते हुए अपने passport को चेंज करवाना चाहते हैं तो उसका प्रोसीजर क्या है, उसके क्या कारण हो सकते हैं, क्यों लोग अपना passport चेंज करवाना चाहते हैं, उसके कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे, कितना फीस लगेगा, पूरा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आप वीडियो को कंप्लीट देखिए। पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि लोग अपना passport क्यों चेंज करवाना चाहते हैं, उसके कुछ कारण होंगे। ऐसे चार रीजंस हो सकते हैं जिसके वजह से हम अपना passport चेंज करवाते हैं। पहला कारण ये हो सकता है कि आपका जो passport में वैलिडिटी है वो एक्सपायर हो गया होगा। दूसरा कारण ये हो सकता है जो passport पेज के हिसाब से दो तरह के passport होते हैं, एक होता है 36 पेज वाला, एक होता है 60 पेज वाला। तो उसमें क्या पता पेज ही आ, सारे पेजों में स्टम्प लग गया होगा। और तीसरा कारण ये हो सकता है कि जो passport है वो गुम गुम गया होगा, जल गया होगा, फट गया होगा, ये कारण हो सकते हैं। और चौथा कारण ये हो सकता है कि जो passport में डिटेल्स होते हैं, पर्सनल डिटेल्स, वो अपडेट कराना होगा। मान लीजिए आपके स्पाउस का नाम अपडेट करवाना होगा, या फिर जो passport ECR है उनको नॉन ECR में करवाना होगा। तो ये सारे कुछ कारण हैं जिसके वजह से हम अपना passport रिन्यू करवाना चाहते हैं, चेंज करवाना चाहते हैं। ओके, अगर आप Saudi अरेबिया में हैं तो कैसे आपको अपना passport को अपडेट करना है वो प्रोसेस मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। पहले बात करते हैं कंप्लीट प्रोसेस के बारे में, और डिस्क्रिप्शन में मैं आपको कुछ लिंक दे दूंगा, उसको आप रेफ़र कीजिए, वो सारे इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएंगे उस लिंक में। और आपको अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा, online form fill करना पड़ेगा, तो वो सारे लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ओके, तो पहले बात करते हैं प्रोसेस के बारे में। सबसे पहला प्रोसेस ये होगा कि आपको ऑनलाइन जो एप्लीकेशन है passport रिन्यू करवाने का, एक्सटेंड करवाने का, चेंज करवाने का, जो भी आपका कारण है वो आपको online form fill करना पड़ेगा। ऑनलाइन आपने फॉर्म फिल कर लिया। दूसरा स्टेप है आपको जो भी आप रीजन में रहते हैं Saudi में, उसका जो नियरेस्ट VFS centre है उसका अपॉइंटमेंट लेना है। कैसे अपॉइंटमेंट लेना है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप ले लीजिएगा, देख लीजिएगा। तीसरा जो स्टेप ये होगा, आपने फॉर्म फिल कर लिया, अपॉइंटमेंट ले लिया, और तीसरा स्टेप ये है कि आप उस VFS में जो मैं आपको डॉक्यूमेंट्स बताऊंगा वो लेके आप पहुंच जाइए, जो टाइम और डेट है वहाँ पे, और सबमिट कर दीजिए। तो ये तीसरा स्टेप में आपका सबमिशन हो गया। और चौथा स्टेप में जब आपका passport रिन्यू हो जाएगा तो आप वहाँ जाके कलेक्ट कर लीजिएगा, बस आपका प्रोसेस कंप्लीट हो गया। ओके, तो पहला प्रोसेस ये है कि आपको ऑनलाइन उनके वेबसाइट में जाके फॉर्म फिल करना है। फॉर्म फिल करते समय वही बेसिक passport के डिटेल्स हैं जो आपको फिल करने हैं, क्यों रिन्यू करवाना है, वो सारे डिटेल्स हैं, उसमें मैं नहीं जाऊंगा। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चेक कर लीजिएगा और वहां जाके आप फॉर्म फिल कर लीजिएगा। ये इंडियन एम्बेसी का लिंक है जिसमें आप जाके सारे डिटेल्स अपना फिल कर लीजिए। फिल करने के बाद उसका प्रिंट आउट ज़रूर ले लीजिएगा।
ओके, ये हो गया पहला डॉक्यूमेंट, फॉर्म फिल करके उसका प्रिंट आउट। दूसरा हो गया <clears throat> आपके जो आ, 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 तीन रिसेंट passport साइज फोटोग्राफ्स होनी चाहिए दो बाय दो इंच के, जो वाइट बैकग्राउंड के साथ हो। ओके, ये दूसरा डॉक्यूमेंट हो गया। और तीसरा आपका जो ओरिजिनल passport है, जो आप जिसको आपको चेंज करवाना है, रिन्यू करवाना है, वो ले लीजिए। अगर आपके पास passport गुम हो गया तो आप एफआईआर का कॉपी ले जा सकते हैं। गुम होने के बाद तुरंत एफआईआर करवाना पड़ता है पुलिस स्टेशन में, तो वो आपको ले जाना है। ओके, तीसरा डॉक्यूमेंट हो गया। चौथा ये हो गया कि जो आपके पासपोर्ट्स हैं उसके जो इन्फॉर्मेशन वाले पेज हैं, फर्स्ट और लास्ट वाले, या फिर बीच में कोई ऐसा इन्फॉर्मेशन लिखा रहता है, पुराने जो पासपोर्ट्स होते थे उसमें ईसीआर और नॉन ईसीआर के स्टम्प्स रहते थे, अगर कुछ ऐसे वाले भी पेज हैं तो उसका भी आप फोटोकॉपी ले लीजिएगा। ये हो गया चौथा डॉक्यूमेंट। और पांचवा, आपका जो वैलिड इकामा है उसका फोटोकॉपी ले लीजिए आप। और मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के जो वेबसाइट में जो इकामा का वैलिडिटी है वो दिखता है, उसका भी आपको एक प्रिंट आउट लेना है, वो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ओके, ये था पांचवा डॉक्यूमेंट। और uh, बस इसके बाद आपको और कुछ लेना नहीं है। ये पांच डॉक्यूमेंट ही आप लीजिए और इसके बाद में अपॉइंटमेंट लीजिए कोई भी वीएफएस सेंटर में। कहाँ से अपॉइंटमेंट लेना है, कौन सा लिंक है, डिस्क्रिप्शन में मैं स्टेप बाय स्टेप लिख के दे दूंगा, आप चेक कर लीजिएगा। अपॉइंटमेंट लीजिए और ये पांच डॉक्यूमेंट लेके वहाँ पे जाइए और वहाँ पे जाके सबमिट कर दीजिए। अब मैं आपको बताता हूँ फीस के बारे में। ओके, जो पासपोर्ट्स हैं वो 36 पेज वाले होते हैं, 60 पेज वाले होते हैं। आपका जो भी रिक्वायरमेंट्स है उस हिसाब से आपको फ़ीस लगेगा। नॉर्मल 282 रियाल लगता है फ़ीस और तत्काल का 842, 44 है। ये सारा एक पेज है जो मैं डिस्प्ले कर दूंगा स्क्रीन में, आप लोग देख लीजिएगा। अगर आपके passport में आपको चेंजेस करवाने हैं उसका फ़ीस अलग है, अगर आपको रिन्यू करवाना है उसका अलग है। ओके, अगर आपको पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट लेना है तो उसका अलग है। ये सारे फ़ीस हैं, ठीक है। अब ये जो फ़ीस है ये दो तरीके के हैं, एक है नॉर्मल फ़ीस और एक है तत्काल में। तत्काल मतलब ये होता है कि आपको एक या दो दिन के अंदर वो passport दे देंगे, है ना। लेकिन नॉर्मल वाला फीस जो Duration है उसमें थोड़ा एक हफ्ता का टाइम लगता है। और कुछ लोग ये भी बता रहे थे कि पुलिस वेरिफिकेशन के लिए वो इंडिया में जो आपका एड्रेस रहता है वहाँ पे भेजा जाता है। तो जैसे इंडिया में आप अप्लाई करते थे उसी तरह से वहाँ पे भी पुलिस वेरिफिकेशन होगा। आपके घर में जाएंगे पुलिस, उनको आपको आप उनको कुछ फीस देंगे, इसके बाद वेरिफिकेशन होगा, यहाँ पे आएगा, फिर आपको passport नया वाला मिलेगा जो आपका passport मिल चुका है, मतलब जो आपका passport एक्सपायर हो चुका है, गुम हो चुका है।
एक बार आपको वो passport मिल गया, इसके बाद आप क्या कीजिए, एक और बात मैं बता देता हूँ, अपनी जो स्पॉन्सर है उसको नया passport का कॉपी दे दीजिए फर्स्ट और लास्ट पेज का, ताकि वो आपका जो रिकॉर्ड है अफसर में अपडेट कर दे। तो ये एक छोटा सा वीडियो था, छोटा सा वीडियो था, छः मिनट का, सात मिनट का। तो डिस्क्रिप्शन आप चेक कर लीजिए क्योंकि मैं स्टेप बाय स्टेप उसमें लिख दूंगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोगों को थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन इसमें मिला होगा। हाँ, और एक बात मैं मिस कर रहा हूँ, जिनको अपना passport को ईसीआर से नॉन ईसीआर करवाना है वो भी करवा सकते हैं। अगर आपने तीन साल अगर कोई फॉरेन कंट्री में काम करा है या Saudi में, इंडिया से बाहर कहीं पे भी, और आप दस से कम पढ़े लिखे हैं, तभी भी आपका ईसीआर से नॉन ईसीआर हो जाएगा। ओके, passport. अगर आप मान लीजिए जब passport बनाए थे तो आप दसवीं से कम पढ़े थे, ईसीआर passport बना था, अगर आप अभी ज़्यादा पढ़ लिए हैं, दसवीं से ज़्यादा पढ़ लिए हैं, तो आप अपना मैट्रिक का सर्टिफिकेट या क्लास ट्वेल्व का सर्टिफिकेट उनको दिखाइए, वो आपका चेंज कर देंगे ईसीआर से नॉन ईसीआर। ईसीआर नॉन ईसीआर क्या होता है, क्यों ज़रूरी है, क्या डिफरेंसेस है, इमिग्रेशन क्लियरेंस कैसे करवाना है, इसके बारे में भी मैंने एक वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करा है, वो आप देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही, आप लोग अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.